हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है magnet brains hindi medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी के साथ शुरू करते हैं हमारे आज की क्लास। तो हम क्या बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे अपने पार्ट तीन की। हम अपने विज्ञान के क्या देख रहे थे? हम अपने विज्ञान का पार्ट तीन देख रहे थे, जिसका नाम क्या है? जिसका नाम है कोयला और पेट्रोलियम। मतलब कि हम इस पूरे पार्ट में किसके बारे में बात करने वाले हैं? हम बात करने वाले हैं कोयले की और बात करने वाले हैं पेट्रोलियम की। लेकिन उससे पहले हमने बहुत सारी चीज़ें भी पढ़ी थी, क्योंकि कोयला और पेट्रोलियम को जानने के लिए हम डायरेक्ट कोयला और पेट्रोलियम को नहीं जानेंगे, बल्कि हम उससे पहले भी कई टॉपिक को जानेंगे कि ये कोयला है क्या, पेट्रोलियम है क्या, ये किस समूह के अंतर्गत आते हैं, कैसे बनते हैं, इनकी कहानी तो हम जानेंगे ही, कैसे बनते हैं, कहाँ प्रयोग होते हैं। लेकिन उससे पहले हमने बात किसकी की थी? हमने बहुत सारे टॉपिक की पहले भी बात की थी, है ना। तो एक बार फटाफट से हम क्या करते हैं, हम उसका कर लेते हैं क्विक रिवीजन, जैसे आपको क्या हो, आपको सारी चीज़ें जल्दी जल्दी याद आ जाएं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं कि हमने बात किसकी की थी, हमने बात की थी प्राकृतिक संसाधन की। किसकी? प्राकृतिक संसाधन की। प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं? प्राकृतिक संसाधन वो होते हैं जो हमें प्रकृति के द्वारा प्राप्त होते हैं, ठीक है। इसमें जैसे आ जाता है हवा, हवा, जल, सूर्य का प्रकाश, पेड़ पौधे, ये सभी चीजें किसमें आ जाती हैं? प्राकृतिक संसाधन में आ जाती हैं, ठीक है। ये सब क्या हो गए? ये हो गए प्राकृतिक संसाधन, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं कि प्राकृतिक संसाधन को कितने वर्गों में बांटा गया है। तो प्राकृतिक संसाधन को मुख्यतः कितने दो वर्गों में बांटा गया था। कौन-कौन से? एक था अक्षय प्राकृतिक संसाधन और दूसरा समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन, ठीक है।
अब इसके बाद क्या हुआ, हमने देखा कि ये जो अक्षय प्राकृतिक संसाधन है और समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन है, इनमें क्या क्या आ जाते हैं। अक्षय ऐसे हैं जिनको हम कितना भी प्रयोग कर लें खत्म नहीं होते, जैसे कि हम बात कर लें जल, सूर्य का प्रकाश व हवा, इनका प्रयोग हम कितना भी कर लें क्या ये खत्म हो जाएंगे? ये खत्म नहीं हो जाएंगे, है ना। ये मानव की क्रियाकलापों से इन पे क्या असर नहीं होता है इतना ज्यादा, ये खत्म नहीं हो सकते। लेकिन अगर हम बात करें समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन की, जिसमें क्या आ जाते हैं, कोयला, पेट्रोलियम, एलपीजी, सीएनजी, और क्या ले लेते हैं, कोयला, पेट्रोलियम, एलपीजी, सीएनजी, कुछ प्राकृतिक गैसें, प्राकृतिक गैसें इसी को ले लेंगे, ठीक है। इसके अलावा एक और चीज, जंगल, ठीक। ये सारी चीजें जो होंगी ये कैसी होंगी, समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन है। ये प्रकृति के द्वारा तो हमें प्राप्त हैं, लेकिन मानव की, मानवीय क्रियाकलापों के द्वारा सीधा असर किस पे पड़ता है, इन सभी पर पड़ता है, ठीक है, इन पे। तो ये हमने देख लिया था यहाँ तक। फिर इसके बाद हमने क्या जाना था, इसके बाद हमने बात कर ली थी ईंधन की। ईंधन क्या होते हैं, जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्या करते हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब इनको दहन किया जाता है तो ये क्या करते हैं, ऊर्जा उत्पन्न करते हैं। तो ये क्या कहलाते हैं, ईंधन कहलाते हैं, ठीक है। उसके बाद हमने देख लिया था कि आदर्श ईंधन क्या होता है, तो हमने आदर्श ईंधन की भी बात कर ली थी, ठीक, कि आदर्श ईंधन क्या होते हैं, इसके लक्षण क्या होते हैं, किस ईंधन को आदर्श माना जाता है, मतलब कौन-कौन से गुण होने चाहिए ईंधन में जिसकी वजह से हम उसे क्या बोलेंगे, हम उसे आदर्श ईंधन कहेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें और क्या देखा था हमने, तो हमने देख लिए थे इसके बाद जीवाश्म ईंधन। जीवाश्म ईंधन क्या होते हैं, तो ऐसे ईंधन जो सजीव, जो जीव होते हैं उनके द्वारा, उनके अवशेषों से जो बनते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो कहलाते हैं जीवाश्म ईंधन। अगर हम यहाँ कोयला और पेट्रोलियम की बात करें तो कोयला और पेट्रोलियम क्या है, ये एक प्रकार के जीवाश्म ईंधन है। ये जी सजीवों के अवशेष से मिलकर बने होते हैं, इसी वजह से इनको हम क्या कहते हैं, इनको हम कहते हैं, ये देखो पेट्रोलियम, ठीक है, इनको हम कहते हैं जीवाश्म ईंधन। तो यहाँ तक हमने सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ ली थी कि प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, इनके उदाहरण क्या होते हैं, यहाँ तक कि हमने इनकी परिभाषाएं भी देख ली थी। हमने ईंधन पढ़ लिया था, आदर्श ईंधन और जीवाश्म ईंधन, हम ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ के आ चुके हैं। अगर आपने इन सभी टॉपिक को अभी तक अच्छे से नहीं किया है तो आपको करना क्या है, आपको प्लेलिस्ट पे जाना है और इन सभी टॉपिक को बहुत अच्छे से देख करके आना है, ठीक है।
सारी चीज़ों को जब आप पढ़ते जाएंगे तो क्या होगा, आप मतलब अगर आप नए टॉपिक को भी पढ़ने आते हो, देखने आते हो, तो उससे पहले पुराने सारे टॉपिक को एक बार रिवाइज करके आया करो। इससे क्या होगा, जब आप नए टॉपिक को पढ़ेंगे ना तो आप सारी चीज़ों को वापस से क्या कर पाएंगे, कनेक्ट कर पाएंगे। और सबसे अच्छी चीज़ क्या होगी, सबसे अच्छी चीज़ ये होगी कि आपको पीछे का सारा याद भी होता चला जाएगा। ठीक है, तो अब आज हम शुरू करते हैं। ये सब हमने समझ लिया, देख लिया, अच्छे से समझ आ गया, सारी चीज़ें वापस से याद आ गई। चलो ठीक है, तो आज हम किस पे बात करने वाले हैं? आज हम जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे कोयला की। ठीक है, किसकी बात करेंगे? कोयला की। जब हमने जीवाश्म ईंधन समझ ही लिया है तो अब हम देख भी लेते हैं कि कोयला क्या होता है। तो देखिए, कोयला कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन यौगिकों का एक जटिल मिश्रण है। अब अगर हम बात करें कि कोयला है क्या, तो कोयला जो है वो कुछ यौगिकों के, कुछ ऐसे यौगिक हैं जिनसे मिल करके उनके मिश्रण से बना है। और वो कौन-कौन से यौगिक हैं? हाइड्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, इन सभी के यौगिकों का बहुत जटिल मिश्रण है। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करें तो इसमें नाइट्रोजन, सल्फर और फास्फोरस यौगिक भी मौजूद होते हैं। तो सोचिए कितने सारे यौगिकों से मिल करके कोयला बना होता है। ठीक है, अभी हम आगे जानेंगे कि कोयला कैसे बनता है, लेकिन अभी हम क्या जान रहे हैं कि को-, कोयला में कौन-कौन से यौगिक मौजूद होते हैं, किन किन का मिश्रण होता है कोयला। ये पृथ्वी की सतह के नीचे गहरी कोयला खदानों में पाया जाता है। ये पाया कहाँ जाता है? जो पृथ्वी के नीचे बहुत नीचे तक जो खदानें होती हैं उन खदानों में क्या पाया जाता है, वहां से कोयला को निकाला जा, जाता है। ठीक है, वहां पे कोयला पाया जाता है। कोयला एक ज्वलनशील काली या भूरी काली तलछटी चट्टान है जिसमें उच्च मात्रा में कार्बन और हाइड्रोकार्बन होते हैं। क्योंकि हमने देखा कि इसमें कई सारे यौगिक होते हैं, तो यहाँ पर सबसे ज्यादा कौन सा यौगिक होता है कोयले में? कोयले में सर्वाधिक होता है कार्बन, और उसके बाद बात करें तो होता है हाइड्रोकार्बन। ये दो चीजें इनमें बहुत प्रचुर मात्रा में मिलती है। अब ये होता क्या है, तो जब खदाने में जाते हैं, खदानों को खोदते हैं, देखते हैं, तो वहां पर काली या फिर काली भूरी कलर की चट्टानें दिखती हैं। ठीक है, और ये चट्टानें जो होती हैं यही क्या होती हैं, ये कोयला होती हैं। अगर हम कोयले की बात करें तो ये कैसा पदार्थ है, ये एक ज्वलनशील पदार्थ है। चट्टानों से आप अर्थ समझ रहे होंगे कि मैम चट्टान है तो वो कैसे जलेगा, है ना, क्योंकि हम पत्थर की चट्टान को ले जाएंगे और जला देंगे तो क्या वो जलेगी? नहीं जलेगी। लेकिन ये ऐसी चट्टान है ही नहीं ना, ये पत्थरों की थोड़ी ना बनी है। ये जो है ये एक ज्वलनशील पदार्थ है, ये चट्टानों की तरह दिखता है जिसमें क्या होता है, जिसमें उच्च मात्रा में कार्बन होता है और हाइड्रोकार्बन होता है। तो कहा जाए तो ये किसकी चट्टान है, ये कार्बन और हाइड्रोकार्बन की बड़ी बड़ी चट्टानें हैं जो कैसी हैं, जो पृथ्वी के बहुत नीचे तक दबी हुई हैं। ठीक है, खदानों में। आगे देखते हैं, कोयले को गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत के रूप में वर्गीकृत किया गया है क्योंकि इसे बनने में लाखों वर्ष लगते हैं। अब देखो बच्चों, एक बात और मैं बताती हूँ आप लोगों को, कि क्या है, अभी हमने क्या देखा, अभी मैंने बताया आपको, क्या बताया, अभी मैंने आपको बताया कि दो वर्गों में प्राकृतिक संसाधन को बांटा गया था, ठीक है। कौन कौन से बताओ जल्दी से, अभी मैंने बताया ना आपको, कमेंट सेक्शन में बताओ, देखो किस कितने बच्चों को याद है, अभी थोड़ी देर पहले बताया मैंने। इसको दो वर्गों में बांटा गया था, ठीक है। एक क्या था, अक्षय प्राकृतिक संसाधन, एक समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन। इसको दूसरे नामों से भी जाना जाता है, ठीक है। तो अगर हम बात करें अक्षय की, तो अक्षय प्राकृतिक संसाधन को कहा जाता है नवीकरणीय, ठीक है, नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन। और अगर हम बात करें समाप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधन, तो इनको क्या कहा जाता है, इनको कहा जाता है गैर नवीकरणीय। ओके, तो अब ये शब्द अगर आ जाए तो आप बिल्कुल कंफ्यूज मत होइएगा। नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन मतलब कि ये क्या हो जाते हैं, ये हर ये ब, आ, मतलब ये अक्षय होते हैं, ये खत्म नहीं होते। नवीकरणीय ये क्या हो जाते हैं, रोज नए बन जाते हैं, है ना। ऐसा नहीं कि खत्म हो गए, ये आपको डेली मिलते जाएंगे, ये किसी भी प्रकार से कितने भी समय सीमा में खत्म नहीं होंगे। और वहीं गैर नवीकरणीय क्या मतलब की बात की जाए तो क्या इनको हम इतनी जल्दी नहीं बना सकते, है ना। हाँ, तो बना, सॉरी पहले मैं ये शब्द मुंह में शब्द नहीं आ रहा था, ये क्या है, ये रोज बन जाते हैं। जैसे अगर मैं सूर्य के प्रकाश का उदाहरण लेती हूँ, ठीक है, सूर्य के प्रकाश की बात कर लेते हैं। तो आज का सूर्य का प्रकाश मैंने प्रयोग कर लिया, अब ऐसा है कि खत्म हो गया क्या? नहीं हुआ ना, कल फिर से सूर्य का प्रकाश नया बन के आ जाएगा, फिर से मिल जाएगा, मतलब, है ना। तो ये नवीकरणीय है, ये खत्म नहीं होते हैं, ये हमें आज मिला कल फिर मिल जाएगा, फिर मिल जाएगा। ये एक किसी भी टाइम, मतलब किसी भी लंबे समय का हम बोले कुछ वर्षों में, कुछ और वर्षों में, अगर 10 साल की बात करूं, 20 साल की बात करूं, तो 10-20 साल में खत्म नहीं होने वाले हैं ना। तो ये क्या हो जाते हैं, इनको हम नवीकरणीय कहते हैं। लेकिन अगर वहीं गैर नवीकरणीय की बात करें, मतलब इनको इतनी जल्दी अपन रिन्यू नहीं कर सकते, इनको फिर से नहीं बना सकते, अगर ये एक बार खत्म हो गए तो ये फिर से नहीं बन पाएंगे, ठीक। तो ये ऐसे संसाधन जिनको बनने में बहुत ज्यादा समय लगता है, बहुत अधिक समय लगता है, लाखों लाखों साल लग जाते हैं जिनको बनने में, उनको हम क्या कहते हैं, गैर नवीकरणीय प्राकृतिक संसाधन। हम नहीं बनाते, प्रकृति के द्वारा ही बनते हैं, लेकिन बहुत समय लग जाता है इनको बनने में, ठीक है। तो ये क्या हो जाते हैं, गैर नवीकरणीय। वहीं जो रोज बन जाते हैं, इनको बनने में बहुत अधिक समय नहीं बन-, लगता, ये डेली डेली बन रहे हैं। अगर हम बात करें वर्षा की, तो वर्षा का प्रोसेस तो चल रहा है ना, प्रक्रिया तो चल रही है ना, समुद्रों से पानी वाष्पीकृत हो रहा है, ऊपर संघनन हो रहा है, उसके बाद नीचे आ रहा है, तो ये प्रक्रिया तो चल ही रही है, अपने अपने समय में होती रहेगी, है ना। कम वर्षा हो ज्यादा वर्षा हो, पर वर्षा होना रुकता तो नहीं है। तो ये प्रक्रिया चल रही है, रुक नहीं रही है। इसमें ऐसा नहीं कि आज एक बार बारिश हो गई, वर्षा हो गई, अब आज से 25 साल तक वर्षा वर्षा नहीं होगी, बारिश नहीं होगी, ऐसा होता है क्या? ऐसा तो नहीं होता है ना। कम वर्षा होती है, ये हम मानते हैं कि कम वर्षा कभी-कभी जो पृथ्वी का संतुलन जो है वो थोड़ा सा बिगड़ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कभी-कभी वर्षा कम होती है। ये सारी चीज़ें हम सुनते समझते आते हैं, लेकिन ऐसा तो नहीं सुनेंगे ना 20-25 साल तक वर्षा नहीं हो रही। 20-25 साल भी क्या, अगर मैं बोलूँ 30-40 साल, क्योंकि इनको बनने में लाखों साल लग रहा है, पर यहाँ तो ऐसा नहीं हो सकता। सूर्य का प्रकाश ऐसा तो नहीं आज आया है पृथ्वी पर, अब आज से 10 दिन बाद आएगा, लाखों साल बाद आएगा, ऐसा सुनने में आपको आता है क्या? कितना मजाक भरा लगेगा, हम सोच के भी हमें कैसा अजीब सा लगेगा। तो ये ऐसे संसाधन हैं जो डेली बन जाते हैं, मतलब एक तरह से इनकी प्रक्रिया चलती रहती है। ये आज हम इनका प्रयोग कर रहे हैं, कल फिर मिल जाएगा, आज हम इनका प्रयोग कर रहे हैं, कल फिर मिल जाएगा, ये ऐसी चीजें हैं। लेकिन ये अगर एक बार खत्म हो गए, ठीक है, तो ये जो है ना इनको बहुत समय लगेगा। ये एक बार बन चुके हैं, अब इनको बनने में कई साल लग जाएंगे। तो नवीकरणीय और गैर नवीकरणीय, इन दोनों को ध्यान में बहुत अच्छे से रखना। बच्चा कंफ्यूज हो जाता है, कहीं पे गैर नवीकरणीय लिख, लिखना होता है वो नवीकरणीय लिख देता है, या नवीकरणीय की जगह गैर नवीकरणीय लिख देता है, या शब्द में इधर उधर हो जाता है तो कुछ भी लिख के आ जाते हैं, है ना। तो शब्दों को बहुत अच्छे से देखना है, समझना है। तो ये मैंने बता दिया कि इनको और क्या बोलते हैं, इनके दो और शब्द भी हैं। अब देखते हैं वहां पर हम, ठीक है। तो यहाँ पे क्या शब्द यूज हुआ, गैर नवीकरणीय, मतलब कि कोयला कैसा है, कोयला है जो कि एक गैर नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, मतलब कि अगर ये एक बार बन गया तो इसे दोबारा बनने में क्या बहुत साल लग जाएंगे, ठीक है। इसमें से वर्गीकृत किया है क्योंकि देखो यहाँ लिखा हुआ है इसे बनने में कितने लाखों वर्ष लगते हैं। ऐसा नहीं है कि दो साल में कोयला बन के तैयार हो जाएगा, दस साल में, पच्चीस साल में, सौ, ऐसा भी नहीं। सौ साल तक भी कोयला नहीं बन पाएगा। कोयला बनेगा तो उसको बनने में कितने समय, कितना समय लग जाता है, लाखों वर्ष लग जाते हैं। इसी वजह से किसमें आता है, ये गैर नवीकरणीय स्रोत में आता है। ये है देखो कोयले की जो बड़ी बड़ी चट्टानों की बात मैं कर रही थी ना, कार्बन और हाइड्रोकार्बन की, ये कुछ ऐसी दिखती है, काली या फिर काली भूरी रंग की, ठीक है। ये कैसी होती है, ये एक ज्वलनशील पदार्थ होता है। आगे देखें, आगे बात करें तो देखो कोयले में उन पौधों द्वारा संग्रहित ऊर्जा होती है जो लाखों साल पहले दलदली जंगल में रहते थे। अब कोयले में कोयला ज्वलनशील पदार्थ क्यों है? क्योंकि अगर ज्वलनशील पदार्थ है मतलब कि क्या उत्पन्न करेगा, जब हम इसे जलाएंगे तो ये ऊर्जा उत्पन्न करेगा। जो भी चीज जलती है वो क्या करती है, ऊर्जा उत्पन्न करती है। तो कोयला भी जब जलेगा तो क्या करेगा, ऊर्जा उत्पन्न करेगा। तो ये ऊर्जा आती कहाँ से है इसमें?
तो ये ऊर्जा उस जगह से आती है जिस चीज से ये बना है। और ये बना किससे है? आज से कई साल पहले जो पौधे थे, जो लाखों साल पहले जंगलों में, दलदली जंगलों में पौधे पाए जाते थे, उनसे ही तो कोयला बना होता है। बना कैसे है उसकी कहानी तो हम बिल्कुल जानेंगे, पर पहले चीजों को समझते जाओ, ठीक है। तो वो जो उन पेड़ों की, उन पौधों की जो ऊर्जा होती है, वही ऊर्जा किसमें संग्रहित होती है? कोयले में होती है। और जब हम कोयले को जलाते हैं तो कोयला हमें क्या करता है? ऊर्जा प्रदान करता है, ठीक है। लाखों वर्षों तक गंदगी और चट्टान की परतें पौधों को ढकती रहीं। फिर लाखों वर्षों तक हुआ क्या कि वो जो पौधे थे दलदली जंगलों में, उनको जो बड़ी बड़ी चट्टानें, कुछ ऐसी प्राकृतिक परिघटनाएं हुई जिसकी वजह से वो क्या हुआ, वो अंदर दबती चली गई, दबती चली गई, ठीक है। परिणाम स्वरूप क्या हुआ, दबाव और गर्मी ने पौधों को उस पदार्थ में बदल दिया जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कोयला कहते हैं। फिर क्या हुआ, बहुत सालों तक, लाखों वर्षों तक वो क्या जमीन के अंदर दबी रही, ठीक है। अब जमीन का, हमारी पृथ्वी की अगर हम बात करें तो पृथ्वी का भी एक ताप दाब होता है। तो जब उच्च ताप और उच्च दाब जिस जगह पे उसको मिला तो उसके बाद वो किसमें परिवर्तित हो गई, वो परिवर्तित हो गई कोयले में, या फिर हम ये बोले कि एक ऐसे पदार्थ में बदल गई जिसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम कोयला बोलते हैं। तो इस तरह से कोयला हमें प्राप्त हुआ, ठीक है। आगे देखें, अब हम जानते हैं कि कोयले की कहानी क्या है। अभी तो हमने कोयले के बारे में जाना, पर कोयला बना कैसे, मैं कह रही थी ना हम जानेंगे जानेंगे, तो चलो सुन लेते हैं कि कोयले की कहानी है क्या। तो देखो, लगभग 300 मिलियन वर्ष पूर्व, 300 मिलियन वर्ष पूर्व मतलब कि 30 करोड़ वर्ष पूर्व, ठीक है। तो 300 मिलियन वर्ष पूर्व पृथ्वी पर निचले जलीय क्षेत्रों में घने वन थे। अब जो पृथ्वी थी, पहले तो हम सभी जानते हैं कि भाई पहले के टाइम पे तो इतनी सारी बिल्डिंग्स बनी नहीं हुई होती थी, है ना। तो और मैं बात कब की कर रही हूँ, मैं 30 करोड़ वर्ष पूर्व की बात कर रही हूँ। सोच सकते हो 30 करोड़ वर्ष कितना अधिक समय है, क्या ही होगी पृथ्वी, कैसी ही दिखती होगी। तो उस टाइम पे जो जितने भी पृथ्वी के निचले क्षेत्र थे जहां पे जल था, हम सब जानते हैं कि पहले पृथ्वी पे क्या था, जल था, भूमि थी, और भूमि पे क्या थे, बहुत सारे जंगल थे, बहुत सारे पौधे थे, है ना। इसके अलावा कुछ नहीं था पहले। तो जो निचले क्षेत्र थे, वहां जो जलीय क्षेत्र थे, वहां पे जो घने घने वन थे, ठीक है, बाढ़ जैसे प्राकृतिक प्रक्रमों के कारण ये वन मृदा के नीचे दब गए। और फिर मैंने कहा था कि कुछ प्राकृतिक परिघटनाएं हुई, बाढ़ आई, भूकंप आए, इस तरह की चीजें होती थी, और जिसकी वजह से क्या होता था कि ये जो पेड़ थे ये धीरे धीरे क्या होने लगे, जमीन के अंदर जाके दब गए, ठीक है।
उनके ऊपर अधिक मृदा जम जाने के कारण वे संपीड़ित हो गए। और जब क्या होता था, बाढ़ होती थी तो जमीन की मिट्टी क्या हो, सॉरी पानी की मिट्टी क्या होती है, पानी में जो भी चीज़ें होती हैं सिर्फ पानी ही नहीं आता, वहाँ की मिट्टी या जो भी चीज़ें वो सब क्या होती है उसके आ, आस पास के जो जगह होती है वहाँ पे क्या करती है उसको ढक देती है। ठीक है, तो इस प्रकार से क्या होता गया, वो पेड़ जो थे वो नीचे जाते गए, उन, उनके ऊपर बार बार जब जब बाढ़ आती उनके ऊपर मृदा की मिट्टी की लेयर परतें लगती जाती और वो क्या नीचे दबते जाते, नीचे दबते जाते और इस प्रकार से वो बहुत अंदर तक पहुंच गए। जैसे जैसे वे गहरे होते गए उनका ताप भी बढ़ता गया। जैसे जैसे वो नीचे जाते गए तो भाई पृथ्वी की भी क्या होती हैं, परतें होती हैं और हर परत का अलग अलग क्या होता है, ताप होता है, दाब होता है। तो जैसे जैसे वो परतों से नीचे नीचे पहुंचते गए वहां पर भी ताप जो था वहां का बढ़ता गया। ठीक है, उच्च दाब और उच्च ताप पर पृथ्वी के भीतर मृत पेड़ पौधे धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए। वहां पे बहुत ज्यादा दाब मिला, मतलब कि उनको बहुत ज्यादा संपीड़ित किया गया और बहुत ज्यादा ताप था जिसकी वजह से वो क्या होने लगे, जलने लग गए। ठीक है, तो उच्च ताप और उच्च दाब की वजह से वो जितने भी मृत पेड़ पौधे थे वो सब धीरे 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 किसमें परिवर्तित हो गए, कोयले में परिवर्तित हो गए। कोयले में मुख्य रूप से कार्बन होता है। अच्छा देखो, पहले इससे पहले ये समझो, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित हो गए, तो अब मैं एक कहानी की तरह सुना रही हूँ, आप एक कहानी की तरह सुन रहे हो, पर ये मत सोचो कि धीरे धीरे परिवर्तित होना जैसे कि हमारे हमने लकड़ी को जलाया और लकड़ी जल के काली हो गई, इस प्रकार से कोयला नहीं बना। ये जो धीरे धीरे कोयले में परिवर्तित होने का जो इनका समय था ना, वो बहुत लंबा था। पहले तो सोचो कि जब वो दबे, अब बाढ़ ऐसा थोड़ी ना आज आई है कल फिर आएगी फिर परसों आएगी, ऐसा नहीं होता था ना। एक बार आई वो दब गए अंदर, ऊपर कुछ मान लीजिए कि <coughs> मैं यहाँ पे यहाँ पे क्या मान लीजिए ये पेड़ था, ठीक है, अब एक बार जब बाढ़ आई तो इसका इतना भाग नीचे चला गया होगा, फिर इतने भाग पे, फिर धीरे धीरे, फिर धीरे धीरे, तो धीरे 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 ये दबता गया। फिर उसके बाद ये जमीन के नीचे भी है, तो उसके बाद भी क्या हो रहा है, उसके बाद भी क्या हो रहा है, फिर उसके बाद धीरे धीरे ये क्या हो रहा है, नीचे जाता जा रहा है और नीचे जा रहा है। ये अगर पृथ्वी की परतें हैं तो पहले वो इस परत में था, फिर इस परत में पहुंच रहा है, तो ये यहाँ तक पहुंचने का जो समय है वो बहुत ज्यादा है। फिर उसके बाद उच्च ताप उच्च दाब मिला, फिर वो धीरे धीरे क्या हुआ, कोयले में परिवर्तित हुआ। तो इसमें कितने साल लग गए, इसमें लाखों वर्ष लग गए ये, ये प्रक्रिया होने में, ठीक है। तो समझ रहे हो, ऐसा नहीं कि हम धीरे धीरे बोल रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि बस अभी आज शुरू हुआ और एक महीने बाद बन गया कोयला, तो ऐसे नहीं बना।
अब कोयले में मुख्य रूप से अगर बात करें तो होता क्या है, उसमें सबसे अधिक क्या होता है, कार्बन होता है, ठीक है। मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को कार्बनीकरण कहते हैं। अब ये जो मृत वनस्पति थी, ये जो जीव थे, इनका जो अंश था, जब ये धीरे धीरे जो परिवर्तित हुआ और किसमें बदल गया, कोयले में बदल गया, तो इस प्रक्रिया को हम क्या कहेंगे, इस प्रक्रिया को हम कार्बनीकरण करेंगे। क्योंकि कोयले में होता क्या है, कार्बन होता है, है ना। तो ये जो बन रहा है, इस प्रक्रिया को क्या नाम दे दिया गया, कार्बनीकरण नाम दे दिया गया, ठीक है। क्योंकि ये वनस्पति के अवशेषों से बना है, अतः कोयले को जीवाश्म ईंधन भी कहते हैं। अब देखो, कोयला जो है वो किससे बना है, वनस्पति के अवशेषों से बना है। और वनस्पति कैसी होती है, वनस्पति सजीव होती है, है ना, ये तो हम सभी जानते हैं। तो क्योंकि ये वनस्पति यानी कि सजीव के अवशेषों से बना हुआ है, इसी वजह से कोयले को हम क्या कहते हैं, इसको हम जीवाश्म ईंधन कहते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए चित्र में एक कोयले की खदान को दिखाया गया है। तो यहाँ पे हमें क्या दिख रही है, एक कोयले की खदान दिख रही है जो जमीन से काफी नीचे है। उसके बाद में मशीन लगा करके कोयले को नीचे से निकाला जाता है, ठीक है। पृथ्वी पे बहुत नीचे तक क्या किया जाता है, खनन किया जाता है, उसके बाद फिर कोयला प्राप्त होता है। तो ये कोयले की कहानी समझ आई आपको कि कोयला कैसे बना। आगे देखें, अब हम जान लेते हैं, अभी हमने क्या जाना कि कोयला जो बनने की प्रक्रिया होती है वो क्या कहलाती है, कार्बनीकरण। अब वहां पे तो हमने एक शब्द में जाना, तो क्या करते हैं, कार्बनीकरण को और अच्छे से समझ लेते हैं कि कार्बनीकरण है क्या। तो देखो, कार्बनीकरण एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हवा की अनुपस्थिति में उच्च तापमान और उच्च दबाव के कारण कार्बनिक पदार्थों का क्या होता है, अपघटन होता है। मतलब कि कार्बनिक कार्बनीकरण कैसी प्रक्रिया है, वहां पर वायु की अनुपस्थिति होनी चाहिए, उच्च ताप होना चाहिए, उच्च दाब होना चाहिए। उसके बाद जब किसका, कार्बनिक पदार्थों का अपघटन होता है तो वो प्रक्रिया को हम क्या बोल देंगे, उस प्रक्रिया को फिर हम कार्बनीकरण कहेंगे। ये प्रक्रिया कार्बनिक पदार्थों को किसमें बदल देती है, कोयले में, चारकोल और कोक जैसे कार्बन युक्त पदार्थों में बदल देती है। ये ऐसे पदार्थों में चीजों को बदल देती है जिसमें क्या होता है, बहुत अधिक कार्बन पाया जाता है, ठीक है। अब देखो, कार्बनीकरण की अगर हम प्रक्रिया देखें कि कैसे होती है, <clears throat> तो कार्बनीकरण की प्रक्रिया हवा की अनुपस्थिति में, ये तो हमने सबने जाना। अगर हम कराना चाहें कि कार्बनीकरण की प्रक्रिया प्रक्रिया को कराना चाहें, ठीक है, अपने आसपास, क्योंकि हम कोयला तो नहीं बना पाएंगे अब, तो ऐसे अगर हम देखना चाहें तो कैसे होगी, तो इसमें क्या करना है, हवा, ऐसी जगह पे हवा की अनुपस्थिति हो जहाँ पे, वहां पर लकड़ी ले लें, पीट ले लें या फिर कोयला ले लें, ऐसे कोई कार्बनिक पदार्थों को के संचय से शुरू होती है। इन सबको क्या कर लो, इन सबको इकट्ठा कर लो, ठीक है।
उसके बाद दहन को रोकने के लिए कार्बनिक पदार्थ को हवा की अनुपस्थिति में लगभग 600 से 800 डिग्री सेल्सियस के तापमान पर गर्म किया जाता है। अब दहन क्या होता है, लकड़ी को अगर हम जलाएंगे तो क्या होगा, वो बहुत ज़्यादा ज्वाला देगी, है ना, तो ये तो दहन हो जाएगा। लेकिन हमें दहन नहीं करना है, तो हम क्या कहेंगे कि क्योंकि लकड़ी को तो जलाएंगे तो दहन ही होगा, तो लकड़ी को जलाना नहीं है, दहन को रोकना है। तो क्या करेंगे, पहली चीज़ तो हवा की अनुपस्थिति हो, वहाँ पे ऑक्सीजन ना हो, ठीक है। और दूसरी चीज़ उसको कितने कितने उच्च ताप पे, 600 से 800 डिग्री सेल्सियस के ताप पर क्या करेंगे, उसको गर्म करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखते हैं, जैसे जैसे तापमान बढ़ता है कार्बनिक पदार्थ मीथेन, ईथेन और प्रोपेन जैसी वाष्पशील गैस छोड़ते हैं। अब क्या होगा, जब उस चीज़ का तापमान जैसे जैसे हम बढ़ाते जाएंगे तो अब ऑक्सीजन दहन तो हो नहीं पा रहा, दहन में क्या होता है, वो वाष्पीकृत होता है ना। तो अब क्या हो रहा है, वो सारी चीज़ें किस में बदलेंगी, लिक्विड में बदलेंगी, और लिक्विड के बाद किस में बदल जाएंगी, वाष्पशील गैसों में बदल जाएंगी। कैसी गैसों में, मीथेन हो गई, ईथेन हो गई, प्रोपेन हो गई, ऐसी गैसेज में बदल जाएगी, ठीक है। उसके बाद क्या होगा कि जो शेष, उसके बाद कुछ शेष पदार्थ बच जाएगा उसमें, ठीक है। तो जो शेष कार्बन युक्त पदार्थ आगे विघटित होता है और कोयला, चारकोल या कोक का एक ठोस द्रव्यमान बनाता है। फिर उसके बाद क्या होगा, कुछ ठोस पदार्थ भी बच जाएगा और वही जो ठोस पदार्थ होगा उसी को हम क्या कहेंगे, उसी को हम कोयला, चारकोल या फिर कोक कहेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से क्या हुआ, इस प्रकार से ये जो पूरी प्रक्रिया हुई, इस प्रक्रिया को क्या नाम देंगे हम, इस पूरी प्रक्रिया को कार्बनीकरण की प्रक्रिया का नाम देंगे। आगे देख लेते हैं कि कार्बनीकरण का उपयोग कहाँ कहाँ होता है। कार्बनीकरण जो प्रक्रिया भी हमने जानी समझी कि कैसे होती है, क्या होती है, तो इसका उपयोग कहाँ होता है। तो देखिए, जो कोयला बनता है कार्बनीकरण की के द्वारा क्या बनेगा, कोयला बनेगा, और उस कोयले का उपयोग कहाँ होगा, बिजली के उत्पादन में, हीटिंग में, औद्योगिक प्रक्रियाओं में, इन सभी में उसका प्रयोग ईंधन के रूप में होगा, ठीक है। फिर क्या होगा, और क्या चीजें बनती है कार्बनीकरण से। देखिए कार्बनीकरण का उपयोग इसलिए कहा क्योंकि कार्बनीकरण के उपयोग के द्वारा हमने क्या प्राप्त किया, कार्बनीकरण के द्वारा हमने प्राप्त किया कोयला, चारकोल, ठीक है, और कोक। अब ये सभी पदार्थ जो हैं ये हमें किसके द्वारा मिले, ये हमें कार्बनीकरण के द्वारा मिले। तो जब हम इनका उपयोग करेंगे, मतलब कि कार्बनीकरण का उपयोग करें, कार्बनीकरण ही नहीं होगा तो इनका उपयोग कैसे कर पाएंगे हम, ठीक है। तो कोयले का तो उपयोग बता दिया। अब देखो चारकोल का उपयोग कैसे होगा, खाना पकाने में, हीटिंग के लिए, ईंधन के रूप में। देखो ये सारी चीजें क्या हैं, कोयला अभी हमने जाना कि जीवाश्म ईंधन है, तो ये सबका प्रयोग कैसे होगा, ईंधन के रूप में ही होगा किसी न किसी तरह से।
इसके अलावा अगर हम बात करें चारकोल का, तो जल का शुद्धिकरण करने में चारकोल का प्रयोग होता है। वायु निस्पंदन मतलब कि वायु के शुद्धिकरण में भी किसका प्रयोग होता है, सक्रिय कार्बन होने की वजह से चारकोल का प्रयोग होता है। इसके बाद कर, बात कर लेते हैं कोक का। तो कोक का उपयोग कैसे होता है? तो कोक का जो उपयोग है वो लोहा हो गया, इस्पात हो गया, इस तरह के जो होते हैं इसके उत्पादन के लिए ईंधन के रूप में किया जाता है। ठीक है, तो ये किस किस के प्रयोग हो गए? कोयला, चारकोल और कोक के उपयोग हो गए। ठीक है, आगे देखें, आगे क्या है, चित्र के द्वारा हम कार्बनीकरण की प्रक्रिया को देखते हैं। तो देखो, तो यहाँ चित्र में क्या दिया है, चित्र में दिया है कार्बनीकरण की प्रक्रिया। अब हम चित्र के भी द्वारा समझ लेते हैं कि आखिर हुआ कैसे, कैसे बना कोयला, कैसे बन जाता है चारकोल। तो देखो, सबसे पहले हम बात कर ले, लगभग 300 मिलियन वर्ष पहले पृथ्वी के अधिकांश भाग पर उगे विशाल जंगल। देखो पहले क्या था, ये जो पृथ्वी थी इसके अधिकांश भाग पे क्या थे, बड़े बड़े विशाल जंगल हुआ करते थे और पानी हुआ करता था। ठीक है, फिर क्या हुआ, वनस्पति के मर जाने पर पीट का बनना। फिर जो बताया कि बाढ़ की बाढ़ आई या इस तरह की जो भी परिघटनाएं हुई, उससे क्या हुआ, ये जो वनस्पति थी धीरे धीरे कहाँ चली गई, नीचे दब गई। और जब वो वनस्पति मर गई तो उसके बाद क्या बन गया, पीट बन गया। ठीक है, अब क्या हुआ, और अंदर दबती चली गई, मिट्टी के परतें और ऊपर आती गई और वो संपीड़ित हो के और नीचे पहुंच गई। तो लिग्नाइट बनाने के लिए पीट का तलछट के बीच में दबना। अब और नीचे जाके क्या हुआ, पीट जो था वो तलछट में क्या हो गया, जम गया, और उसकी वजह से क्या बन गया, लिग्नाइट बन गया। फिर उसके बाद और ज्यादा संपीड़न हुआ, अतिरिक्त संपीड़न से बिटुमिनस और सब बिटुमिनस कोयले का बनना, और ज्यादा संपीड़न हुआ और नीचे पहुंचे, उच्च ताप मिला और उससे क्या बन गया, यहाँ पर, यहाँ पे बिटुमिनस या फिर सब बिटुमिनस कोयला बन गया। ठीक है, इसके बाद और अधिक जब इसको संपीड़ित किया गया, मतलब उच्च ताप और उच्च दाब मिला, तो उसके बाद ये किसमें बदल गया, अंततः एंथ्रे एंथ्रेसाइट का निर्माण होना, और उसके बाद फिर जो मिला वो क्या मिला, एंथ्रेसाइट मिला। अगर हम बात करें कि एंथ्रेसाइट क्या है, तो एंथ्रेसाइट ही क्या है, कोयला है। कोयले की जो सबसे शुद्ध, सबसे अच्छी जो अवस्था होती है वो क्या कहलाती है, वो एंथ्रेसाइट कहलाती है। ठीक है, तो इस प्रकार से इन सारी परिस्थितियों के बाद, इन सारी प्रक्रियाओं के बाद अंत में क्या मिलता है, अंत में कोयला मिलता है। ठीक है, तो सोचो जमीन के कितने नीचे तक जाकर के कोयला बनता है। तो ये क्या हो गई, ये कार्बनीकरण की प्रक्रिया हो गई कि कोयला किस प्रकार से बना, किससे, जो मृत जीवाश्म थे, मतलब कि मृत पौधे, पेड़ पौधे थे, वनस्पति थी। ठीक है, तो कार्बनीकरण की प्रक्रिया समझ आ गई, हमने इसको कैसे परिभाषा में भी देख लिया, इसके उपयोग, इसकी प्रक्रियाएं भी समझ ली और चित्र के माध्यम से भी हमने इसको बहुत अच्छे से समझ लिया है। तो मुझे उम्मीद है कि कार्बनीकरण की प्रक्रिया तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ ही गई होगी।
तो यहाँ हमने बात किसकी की है? यहाँ हमने बात की है कोयले की कार्बनीकरण की प्रक्रिया की। अभी कोयला जो है वो खत्म नहीं हुआ है, कोयले को अभी हम और अच्छे से बात करेंगे, कोयले के कौन-कौन से प्रकार होते हैं, कोयले को का आसवन कैसे किया जाता है, कोयले से कौन-कौन से पदार्थ प्राप्त होते हैं। तो अभी तो बहुत सारी कोयले की कहानी बची हुई है, तो वो आगे की कहानी हम कहाँ सुनेंगे, वो आगे की कहानी हम देखने वाले हैं अपने आगे आने वाले वीडियो में। तो आगे आने वाले सभी वीडियो के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और ऐप से। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसके साथ ही हमारे पास आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज हैं जो यहाँ आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम में। अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।